नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS channel में स्वागत है। दृष्टि ias के Bihar समग्र अवलोकन से sixty seventh BPSC re examination और 68th bpsc जो प्री होगा उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें हम प्री प्लस मेंस दोनों व्यू से पढ़ रहे हैं। अभी हम ancient history कंप्लीट कर रहे हैं। इससे हमने पहले क्या सब कंप्लीट कर लिया है, तो पाषाण काल कंप्लीट कर लिया है। पाषाण के बाद हमने देखा कि हड़प्पा काल कंप्लीट कर लिया। हड़प्पा के बाद वैदिक पीरियड और उत्तर वैदिक पीरियड दोनों कंप्लीट कर लिया हमने। उत्तर वैदिक पीरियड के बाद महाजनपद काल जो होता है, जिसमें हमने मगध साम्राज्य तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे कि जब धर्मों का उदय होता है, प्राचीन भारत में धार्मिक आंदोलन जब शुरू हुए, धार्मिक आंदोलन दो बार होता है भारतीय इतिहास में। एक बार मध्यकाल में होता है, आगे आएगा, इसको भी पढ़ेंगे हम लोग, जिसमें नैनार और अलवार संतों को देखते हैं। और प्राचीन भारत में धार्मिक आंदोलन होता है जिसमें बौद्ध, जैन और भी विभिन्न तरह के धर्मों का उदय होता है। इसी को आज हम कंप्लीट करेंगे इस लेक्चर में। और modern history और मिडेवल इससे पहले कंप्लीट हो चुका है इसी बुक से, क्वेश्चन प्रैक्टिस सहित, उसको आप जाके ज़रूर देखिए। और प्राचीन इतिहास जो है वो हम सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं एक, तो सीक्वेंस फॉलो ज़रूर करना। सबसे पहले जाके पहला वीडियो देखना, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इससे आपको समझ में आएगा, कहानी बनती चली जाएगी। शुरू करते हैं कि देश और काल के अंदर जब मानवीय जीवन अपने प्रारंभिक दौर से आगे बढ़ने लगा, तब उसके मन में बहुत सारे सवाल उठने लगे, जैसे इस दुनिया को बनाया किसने, हम जन्म क्यों लेते हैं, जन्म लेने के बाद मरते क्यों हैं, हमारी आपसी परेशानियों का कारण क्या है। सबसे पहला दिक्कत क्या था लोगों के पास? भोजन का। होता है ना क्या कि जब भोजन से आपका पेट भरा हुआ होता है ना, तभी आपका मन इस सवालों की तरफ जाता है कि आखिर हम जन्म क्यों लेते हैं। फिलॉसफी जो होती है ना, भरे पेट से ही निकलती है, है ना। या जो कला संस्कृति होती है ना, जब पेट भरा हुआ होता है तभी कला संस्कृति बनती है। तो यही चीज़ें हुई। अब हुआ क्या, हमने देखा कि उत्तर वैदिक काल में लोहे का आविष्कार से, लोहे की जब खोज हो गई तो कृषि शुरू हो गई। कृषि से क्या होगा, अतिरेक उत्पादन हुआ। अतिरेक उत्पादन यानी कि पेट भरने के अलावा भी हमारे पास अन्न बचने लग गए। इससे क्या हुआ, व्यापार व्यवस्था का विकास हुआ। व्यापार व्यवस्था के विकास से क्या होगी, आर्थिक प्रगति होगी। आर्थिक प्रगति से क्या होगा, आर्थिक प्रगति से सामाजिक प्रगति होगी। कोई एक वर्ग ऐसा होगा जिसके हाथ में पावर आएगा, कोई एक वर्ग ऐसा होगा जिसके पास धन आएगा। तो फिर क्या होता है, जब बैठते हैं लोग पेट भर के, तब उनके मन में ऐसी सवालें उठती हैं, है ना। ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब में ईसा पूर्व छठी सदी के उत्तरार्ध में मध्य गंगा के मैदान में अनेक धार्मिक संप्रदायों का उदय हुआ। धर्म का जन्म चूंकि मानवीय जीवन के मूलभूत जवाब सवालों के जवाब के लिए हुआ, इसलिए इन धर्मों के दार्शनिक व्याख्याओं, नियम कानून, आचार विचार ने सामाजिक आंदोलन की तरह काम किया। इन्होंने मानवीय जीवन शैली को बदलने में समय समय पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उदाहरण स्वरूप वैदिक धर्म के कारण समाज में वर्ण व्यवस्था और कर्मकांड की जगह बनी तो बौद्ध और जैन धर्म के उपदेशों का आचार विचार ने समाज में फैले भौतिकवादी रवैये को मानवीय परेशानियों का कारण बताया। अब देखते हैं कि इनका कारण क्या था। वैदिक धर्म के जो इस समय चल रहा था भारत भारत में कौन सा धर्म था? वैदिक धर्म का ही चलन प्रचलन था। और इसके बाद जब दो धर्मों का उदय हुआ तो उनके कारण को देखते हैं। वैदिक धर्म की जटिलता, कर्मकांड, सुक्तिपात, यज्ञ इत्यादि, ये सब सबके बस की बात नहीं होती है। बौद्धिज्म और jainism में ऐसा कोई कर्मकांड उस समय में नहीं था। इसलिए एक मेन कारण था कि लोग परेशान हो गए थे इन कर्मकांड, धार्मिक रीति रिवाज, त्योहारों से, है ना। तो इसलिए एक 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 रीज़न ये माना जाता है कि कर्मकांडों के कारण लोग परेशान थे। दूसरा था जाति प्रथा की जटिलता। जाति प्रथा क्या था कि बौद्ध धर्म ने जाति प्रथा को खंडित किया है कि जाति प्रथा नहीं होना चाहिए। जाति प्रथा वर्ण व्यवस्था जो था इस समय वो जन्म आधारित हो गया था। जब हम पढ़ते हैं उत्तर वैदिक काल तो उसमें क्या था? जन्म आधारित। जबकि वैदिक काल में क्या था? कर्म आधारित था। तो इस जाति प्रथा से भी बहुत सारे लोग त्रस्त हो गए थे। जैसे क्षत्रिय था, उसका काम हो गया था कि भाई तुम शासन ही करोगे। ब्राह्मणों का काम होता था कि शासन में क्षत्रिय लोगों को सहयोग करना, धर्म कर्म कांड पूजा पाठ करवाना। और जो वैश्य होते तो उनका काम होता था सारा कर इकट्ठा करके सरकार को देना, यानी कि जो सारा आर्थिक भार था वो कर वैश्यों पर आ गया था। और शूद्र लोगों का काम था कि ऊपर के तीनों वर्णों की सेवा करना। इससे लोग त्रस्त हो गए थे। वैदिक ग्रंथों की कठिन भाषा, इनकी कठिन भाषा थी जो सबके समझ के परे थी। केवल विद्वान ही इसको पढ़ सकते थे, केवल ब्राह्मण वर्ग ही इसको पढ़ सकते थे। इसलिए ब्राह्मणों का वर्चस्व स्थापित हो रहा था। ब्राह्मण बोलते थे आज दिन नहीं रात है बोलो तो सब बोलते थे रात है। क्यों भाई? क्योंकि यही जानता है कि आज क्या है क्या नहीं। पढ़ा लिखा आदमी एक ही होता था। शिक्षा भी संबंधित शिक्षा जो था वो भी सबके पहुंच से दूर होती चली गई। तो शिक्षा जब भी दूर होगा तो क्या होगा, समाज में एक किसी भी वर्ग का प्रभाव बनता जाता है। नवीन कृषि मूलक अर्थव्यवस्था का विस्तार। अभी मैंने बोला कि लोहे से क्या होगा, लोहे से कृषि अच्छी होती है, हल बनाए जा सकते, गहरी जुताई हो सकती है। वैश्य वर्ग के महत्व में वृद्धि क्यों हुआ? लोहे के उपकरण के प्रयोग से कृषि भूमि का विस्तार हुआ, जिससे कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई। उत्पादन वृद्धि होने से व्यापार वाणिज्य बढ़ेगा, व्यापार वाणिज्य बढ़ेगा तो किसका प्रभाव बनेगा? तो वैश्य लोगों का। ओके, वैश्य लोगों का व्यापार वाणिज्य बढ़ता है। समाज में अपनी स्थिति सुधारने, व्यापार वाणिज्य का विस्तार करने के लिए ब्राह्मणवादी सामाजिक व्यवस्था का विरोध किया इन्होंने। ब्राह्मण लोग इनको क्या बोलते थे कि पशु बलि मत दो, मांस का व्यापार मत करो, सूद पर पैसा मत लगाओ। समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूँ मैं? जैसे समुद्र यात्रा करके बाहर मत जाओ व्यापार करने, ये भी धर्म के खिलाफ है, है ना। मंदिरों में कर्मकांड में खूब सारा यज्ञ में पैसा चढ़ाओ, तो इससे इनके नुकसान होते थे। अगला है कि ऐसा इसलिए क्योंकि वैदिक कालीन व्यवस्था ऋण पर ब्याज लेना पाप मानती थी, अतः वैश्य वर्ग नवीन धर्मों को उदय को प्रोत्साहित किया। सबसे ज़्यादा वैश्य वर्ग ने ही नवीन धर्मों को प्रोत्साहित किया था।
अनुकूल राजनीतिक दशा भी थी। मगध जैसे शक्तिशाली साम्राज्य जो थे, ये ब्राह्मणवादी कर्मकांड से दूर थे अभी तक। ब्राह्मणवादी कर्मकांड क्या होता है, वही वैदिक परंपरा से दूर थे, है ना। तो इसलिए इनको अनुकूल राजनीतिक दशा भी मिल गई। अनुकूल राजनीतिक दशा को आप इस तरह समझ सकते हो, जैसे राम मंदिर का फैसला जो है वो अगर कांग्रेस के काल में आता तो क्या ऐसा ऐसे ऐसा ही फैसला होता? या अभी जो ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर विवाद चल रहा है, अगर ये कांग्रेस का पीरियड होता तो क्या ये अभी तक कोर्ट में केस चल रहा होता, या क्या स्थिति होती? कुछ तो स्थिति अलग होती ना। राजनीतिक दशा तय करती है कि समाज में क्या होगा। जैन धर्म, जैन शब्द संस्कृत के जिन से शब्द बना है, जिसका अर्थ विजेता होता है, अर्थात जिसने अपने वन, मन, वाणी, काया को जीत लिया हो। जैन अनुश्रुतियों और परंपराओं के अनुसार जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए हैं, परंतु इनमें से बाईस तीर्थंकरों की ऐतिहासिकता संदिग्ध है। जैन धर्म की स्थापना का श्रेय जैनियों का प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव या आदिनाथ को जाता है। ऋषभदेव या आदिनाथ को जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है। इन्होंने छठी शताब्दी ईसा पूर्व जैन का प्रवर्तन किया। ऋषभदेव प्रथम तीर्थंकर, अरिष्टनेमी बाईसवें तीर्थंकर को उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद जो है, ऋग्वेद उसमें दो तीर्थंकरों का नाम मिलता है, ऋषभदेव का और अरिष्टनेमी का। इसको याद रखना, ये पूछा है। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। काशी के इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के पुत्र थे। इनका काल महावीर से 250 ईस्वी पूर्व माना जाता है। इनके अनुयायियों को निर्ग्रंथ कहा जाता है, पार्श्वनाथ के अनुयायियों को। पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रत थे। पार्श्वनाथ जी ने चार महाव्रत प्रतिपादित किए थे। पांचवा इसमें कौन जोड़ेंगे? महावीर स्वामी जी। सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह तथा अस्तेय, चोरी न करना, इन्होंने ये जोड़ा था। पार्श्वनाथ ने नारियों को भी अपने धर्म में प्रवेश दिया, क्योंकि जैन ग्रंथ में स्त्री संघ की अध्यक्षता पुष्प पुष्पचूला का उल्लेख मिलता है। पार्श्वनाथ जी ने नारियों को भी स्थान दिया था jainism में। पार्श्वनाथ को झारखंड के गिरिडीह जिले में सम्मेद पर्वत पर निर्माण प्राप्त हुआ था। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे। इनको वास्तविक संस्थापक क्यों माना जाता है? क्योंकि जैन धर्म का जो मुख्य रूप से फैलाव हुआ जन जन तक, वो इसी समय में हुआ था। महावीर ने अपने जीवन काल में एक संघ की स्थापना की जिसमें ग्यारह अनुयायी सम्मिलित थे। ये गंधर्व कहलाए। ओके, जैन धर्म पुनर्जन्म एवं कर्मकांड में विश्वास, कर्मवाद में विश्वास रखता है कि कर्म का फल करोगे तो अच्छा मिलता है, है ना। उनके अनुसार कर्म फल ही जन्म या मृत्यु का कारण है। पुनर्जन्म के भी विश्वास करते हैं और कर्म फल पर भी विश्वास करते हैं jainism. ये पॉइंट्स इसलिए याद रखना क्योंकि कई बार आपको डिफरेंस में ये चीज़ पूछ सकता है। जैन धर्म में युद्ध और कृषि दोनों वर्जित है, कृषि भी वर्जित है, इतना ज़्यादा अहिंसा के प्रवृत्ति का पालन करते हैं क्योंकि दोनों में जीवों की हिंसा होती है। आरंभ में जैन धर्म में मूर्ति पूजा का प्रचलन नहीं था, किंतु बाद में महावीर सहित सभी पूर्व तीर्थंकरों की मूर्ति पूजा आरंभ हो गई थी। महावीर स्वामी का जीवन परिचय, जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व और अथवा पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व भी कहीं कहीं बोला जाता है। कुंडग्राम वैशाली Bihar में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम सिद्धार्थ था। वज्जी संघ के जात्रक कुल के प्रधान थे। ये भी पूछता है कि किस कुल के प्रधान थे या कौन सा संघ था, वज्जी संघ के जात्रक कुल के प्रधान थे। माता त्रिशला थी, लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी ये, इनकी माता।
पत्नी यशोदा थी, कुंडिल्य गोत्र की कन्या थी। कुंडिल्य कांडिल्य होता है, कुंडिल्य होता है। पुत्री प्रियदर्शना, अनुज्ञा इनका था। ओके, दामाद इनका जमाली था। गृहत्याग तीस वर्ष की आयु में बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से गृहत्याग किया था इन्होंने। और शिष्य मखलीपुत्र गोसाल आजीवक संप्रदाय के संस्थापक इनके शिष्य थे। ज्ञान प्राप्ति कैवल्य बारह वर्ष की तपस्या के पश्चात बयालीस वर्ष की आयु में जुम्भिक ग्राम में रुजपालिका नदी, ये आज का कौन सा नदी है? ये क्यूल नदी है। रिजपालका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। निर्वाण कब मिला इनको? पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में अथवा छः चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी वर्तमान राजगीर के समीप में मल्ल राजा सुतपाल के यहाँ पर इनको निर्वाण की प्राप्ति हुई थी। जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएँ देख लेते हैं। अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, अस्तेय और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य को किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी जी ने जोड़ा था। देखिए पार्श्वनाथ जी के समय में चार ही थे, ये चार ही थे। पांचवा ब्रह्मचर्य को महावीर स्वामी जी ने जोड़ा था। उपयुक्त पाँच महाव्रत अनुव्रतों के अतिरिक्त तीन गुणव्रत भी बताए गए हैं। त्रिरत्न जिसको कहा जाता है, दिग्व्रत, अनर्थ, दंडव्रत और भोगोपभोग, ये तीन इसके गुण बताए गए हैं। दिग्व्रत का मतलब क्या होता है? दिशाओं में भ्रमण करने के मर्यादा बांधना। अनर्थ दंडवत का क्या होता है? प्रयोजहीन पाप उत्पादक वस्तुओं का परित्याग करना। और भोगोपभोग का मतलब क्या होता है? परिणाम अर्थात भोग्य पदार्थों का परिमाण निर्धारण करना। जैन धर्म में सात सील व्रतों का भी उल्लेख किया गया है। कौन कौन से हैं? दिग्व्रत, अपनी क्रियाओं को विशेष परिस्थिति में नियंत्रित रखना। ये सब हमें नहीं याद रखना, ये जल्दी नहीं पूछता है। ओके, इसको आगे बढ़ते हैं। जैन धर्म में धर्म, धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं। ये सभी वो धर्म के दस लक्षण हैं, जिसमें उत्तम कर्मा, क्रोधहीनता, अहंकार का हवाव, अभाव, सत्य से गंभीर अनुरक्ति, यही सब है इसमें। ओके, ये चीज़ हमें नहीं याद रखना है। हमें क्या क्या याद रखना है मैं बता देता हूँ। पांचों व्रत याद रखना है, पांच महाव्रत जो हैं। जैन ग्रंथ में जैन जो महावीर जी हैं उनकी शिक्षाएं याद रखनी है, जो मूल सिद्धांत है इसका, जैसे पुनर्जन्म में विश्वास है और कर्मवाद में विश्वास है। कर्मवाद क्या होता है कि कर्म करोगे तो अच्छा फल मिलेगा, है ना। कर्म आधारित ये धर्म था, भाग्य आधारित नहीं था। जैसे आजीवक संप्रदाय क्या बोलता है, मखलीपुत गोसाल जी वाला, कि जो भाग्य में लिखा होगा वही मिलेगा। आजीवक का मतलब ही होता है यही कि आप कुछ भी कर लो, आपको भाग्य में जो लिखा हुआ वही मिलेगा, मतलब भाग्यवादी हैं ये। और ये क्या है जैन धर्म, यह है कर्मवादी, यानी कि कर्म अच्छा करोगे तो आपको फल अच्छा ही मिलेगा। त्रिरत्न इनके कौन कौन से हैं? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये इनके त्रिरत्न हैं। सम्यक दर्शन का मतलब होता है वास्तविक ज्ञान, सम्यक ज्ञान का मतलब होता है सत्य में विश्वास, और सम्यक आचरण का मतलब होता है सांसारिक विषयों से उत्पन्न सुख दुख के प्रति समभाव। ना आपके ऊपर सुख का कोई असर पड़ना चाहिए, ना दुख का कोई असर पड़ना चाहिए। दर्शन क्या क्या है इसके? अनेकवांत, अनेकांतवाद, बहुरूपता का सिद्धांत जिसको कहा जाता है, सप्तभंगी स्यादवाद सापेक्षता का सिद्धांत इसको कहा जाता है, और नववाद आंशिक दृष्टिकोण का सिद्धांत है। स्यादवाद एक बड़ा ही उत्कृष्ट चीज़ है जो जैन धर्म में अपना एक अलौकिक चीज़ है इसका।
यह ज्ञान संबंधी जैन सिद्धांत है स्यादवाद। इसके अनुसार दृष्टिकोण की भिन्नता के कारण हर ज्ञान विभिन्न स्वरूपों में व्यक्त किया जा सकता है। कोई भी ज्ञान दृष्टिगत, जैसे मैं किसी चीज़ को देखूंगा तो अलग तरीके से देखूंगा, मैं उसके बारे में अलग सोच बना सकता हूँ, आप किसी चीज़ को देखोगे तो आप अलग सोच बना सकते हो, है ना। तो उसी के आधार पर आधारित है स्यादवाद। इस सप्तभंगी ज्ञान को साध्यवाद कहते हैं। जैनियों का अनेकांतवाद सिद्धांत की तार्किक परिणति उनके सिद्धांत स्यादवाद में ही होती है। स्यादवाद के कुछ सिद्धांत, सप्तभंगी जो है इसमें सात नियम है। पहला क्या है? कोई चीज़ है। दूसरा है नहीं है। तीसरा है है या नहीं है। चौथा है है लेकिन पता नहीं, पता नहीं लेकिन है। इस तरह के, के, के कितने हैं? सात सिद्धांत हैं, सप्तभंगी जिनको कहा जाता है। इन सात सिद्धांतों के आधार पर आप किसी भी चीज़ को देखोगे तो हो सकता है जो आपके लिए बुरा हो किसी के लिए अच्छा हो सकता है, किसी के लिए अच्छा है किसी के लिए बुरा हो सकता है। इसी तरह के सिद्धांत बनाए गए स्यादवाद। अनेकांतवाद। अनंत चतुष्टय क्या है? जब जीव से कर्म का अवशेष बिल्कुल समाप्त हो जाता है तब वह मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। मोक्ष के पश्चात जीवन के आवागमन के चक्र से मुक्ति मिल जाती है तथा वह अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य और अनंत सुख की प्राप्ति कर लेता है। मोक्ष के पश्चात क्या होता है कि उसको जीवन और मृत्यु का जो चक्र है, जीवन और मृत्यु का जो चक्र है, क्या मानता है jainism कि जब तक आप मोक्ष नहीं प्राप्त करोगे तब तक आप बार बार जन्म लेते रहोगे और मृत्यु आपकी होती रहेगी, है ना। तो जब उसको मोक्ष मिल जाती है तो अनंत ज्ञान और अनंत दर्शन वगैरह को प्राप्त कर लेता है और इसे ही जैन शास्त्रों में अनंत चतुष्टय कहा गया है। किसको किसको? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य और अनंत सुख को क्या कहा गया है? अनंत चतुष्टय। चार अनंत बताए गए हैं। जैन धर्म के ज्ञान क्या है? मति यानी कि इंद्रिय जनित ज्ञान, इंद्रिय से जो आपको ज्ञान मिलती है उसी को इंद्रिय जनित ज्ञान कहते हैं। श्रुति यानी कि सुनने से ज्ञान, अवधि यानी कि दिव्य ज्ञान, मनः पर्याय दूसरों के मन को जान लेना, कैवल्य सर्वोच्च ज्ञान को कैवल्य कहा जाता है। जैन धर्मानुसार के ज्ञान के तीन स्रोत बताए गए हैं। कौन कौन से ज्ञान के तीन स्रोत हैं? स्रोत कहे गए मतलब ज्ञान आपको कहाँ से मिल सकता है। एक तो प्रत्यक्ष होगा, खुद से प्राप्त करना, एक अनुमान है, और तीसरा है तीर्थंकरों के वचन को सुनकर आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। जैन मत के अनुसार विश्व शाश्वत है, परंतु सृष्टिकर्ता के रूप में ईश्वर को स्वीकार नहीं करता है। जैन धर्म में ईश्वर को स्वीकार नहीं किया गया या बाद में किया भी गया है तो पहले स्थान पर जैन वो होते हैं, जैन गुरु जो होते हैं, तीर्थंकर होते हैं, उनको रखा गया है। दूसरे स्थान पर ईश्वर को रखा गया है। ईश्वर का अस्तित्व को क्या जैन धर्म स्वीकारता है? नहीं। लेकिन जब स्वीकारता भी है तो पहले जैनेन्द्र आते हैं, उसके बाद ईश्वर आते हैं।
कैवल्य, अब कैवल्य उच्च प्राप्ति होती है ना, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कैवल्य यानी कि सर्वोच्च ज्ञान, इसके बारे में बताया हुआ है। जब जीव से कर्म का अवशेष बिल्कुल समाप्त हो जाता है तब वह मोक्ष की प्राप्ति कैवल्य कर लेता है। मान लो इस जन्म में, इस पृथ्वी पर आपने जन्म लिया, आपने कोई कर्म किया जिसका फल मिलना आपको बाकी है, तो अगले जन्म तक आपको फिर से पुनर्जन्म लेना पड़ेगा, आपको कर्म का फल फिर भोगना ही पड़ेगा। अच्छा क्या हो तो अच्छा कर्म फल, बुरा क्या हो तो बुरा कर्म फल। जब आपका कर्म का बिल्कुल बैंक बैलेंस खत्म हो जाता है तब आपको मोक्ष मिल जाती है, है ना। समझ गए आप क्या बोला मैंने। जैन धर्म में सिर्फ संघ के सदस्यों के लिए कैवल्य का नियम है, सामान्य जन कैवल्य प्राप्ति नहीं कर सकते हैं। सामान्य जन या गृहस्थों को भिक्षु जीवन प्रवेश करने से पूर्व ग्यारह कोटियों से होकर गुजरना पड़ता है। महावीर स्वामी को कैवल्य की प्राप्ति हो जाने के बाद ही कैवलिन, जिन विजेता, अहर योग्य, निर्ग्रंथ, बंधन रहित जैसी उपाधियां मिली है। जब महावीर स्वामी जी को कैवल्य मिल गया, बारह साल तक उन्होंने तपस्या किया, तब उनको क्या क्या उपाधियां मिली? विजेता यानी कि इसने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली, अहर यानी कि ये योग्य हो गया, निर्ग्रंथ यानी कि इसके ऊपर कोई बंधन नहीं है, न पारिवारिक, न सामाजिक, न धार्मिक, न कुछ भी नहीं। जैन धर्म पुनर्जन्म व कर्मवाद में विश्वास करता है। यह वेदों की अपौरुषेयता और ईश्वर के अस्तित्व को अस्वीकार करता है। इसने ये चीज़ मानने से इनकार कर दिया कि वेद जो है वो देवताओं द्वारा लिखित है। संलेखना विद्धति क्या होती है? सतलेखना, सत व लेखन शब्द से बना है। इसमें क्या होता है? अच्छाई का लेखा जोखा होता है। इस दर्शन में अहिंसा और काया क्लेश पर अत्यधिक बल दिया गया है। अतः संलेखना शब्द उपवास द्वारा प्राण त्यागने के संदर्भ में आता है। कई सारे जैन जो महात्मा होते हैं, गुरु होते हैं, वो अपना प्राण त्यागते हैं तो वो किस विधि से? उपवास करके, मात्र एक ढक्कन पानी पी के रहते हैं बहुत सारे दिनों तक, तीन तीन चार चार महीने, पाँच पाँच महीने, तब जाके उनके प्राण छूट जाते हैं। इसी को सतलेखना द्वारा प्राण त्याग कहते हैं। संथारा प्रथा, संथारा प्रथा के अंतर्गत जब किसी व्यक्ति को लगता है कि वह मृत्यु के निकट है तो वह एकांत व्रास ग्रहण कर लेता है और अन्न जल त्याग देता है, मौन व्रत धारण कर लेता है। इसके बाद वह किसी भी दिन देह त्याग देता है। ओके, विदित है कि राजस्थान हाईकोर्ट ने दो हज़ार पंद्रह में संथारा प्रथा पर रोक लगा दी थी। हाईकोर्ट ने इस प्रथा को आत्महत्या की श्रेणी में रखते हुए भारतीय दंड संहिता तीन सौ छह के तहत अपराध बताया था। परंतु सुप्रीम कोर्ट ने जैन समुदाय से जुड़े संगठनों की याचिका पर संथारा को गैर कानूनी घोषित करने वाले राजस्थान हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इसको आत्महत्या मत कहिए, ये विशेष धर्म का एक विधि है जिसके तहत लोग अपना प्राण त्यागना पसंद करते हैं, तो ठीक है। जैसे काशी और मथुरा वृंदावन में भी कई सारे ऐसे घर बने होते हैं जहाँ पर जाकर लोग रहते हैं और अपनी मृत्यु की प्रतीक्षा करते हैं, है ना। जैन साहित्य, अब तक उपलब्ध जैन साहित्य, इससे इस बार यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया, यूपीएससी 2022 में। साहित्य प्राकृत और संस्कृत भाषा में मिलते हैं। प्रारंभिक जैन साहित्य अर्धमगधी भाषा में लिखा गया था, प्रारंभिक अर्धमगधी में था, अब जो मिलते हैं उसमें मैक्सिमम प्राकृत और संस्कृत भाषा में है। बाद में जैन धर्म ने प्राकृत भाषा को अपनाया। कालांतर में जैनियों ने सरसेनी संस्कृत और कन्नड़ भाषा में भी साहित्य लिखा है। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आगम।
जिसमें बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छः छंद सूत्र, चार मूल सूत्र, एक नंदी सूत्र और एक अनुयोग द्वार है। क्या इसको याद रखना है? बिल्कुल नहीं। इस आगम ग्रंथ की रचना संभवतः श्वेतांबर संप्रदाय के आचार्यों द्वारा महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद की गई। दो संप्रदाय हैं, श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेत अंबर जिसका कपड़ा श्वेत हो वो श्वेतांबर कहलाता है, और जिसका दिगंबर का मतलब दिग का मतलब दिशा होता है, जिसका दिशा ही कपड़ा हो, जो वस्त्र धारण नहीं करते हैं वो दिगंबर कहलाते हैं। जैन ग्रंथ के आचरांग सूत्र में जैन भिक्षुओं का आचार नियम व विधि निषेधों का विवरण है। भगवती सूत्र में महावीर के जीवन, न्याय, धम्म, कहा कथा, कहा सूत्र में महावीर के शिक्षाओं का संग्रह तथा उव उवासगद साओ में हुन शासक तोरमन तथा भद्रबाहु चरित से चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यकाल की घटनाओं पर प्रकाश पड़ता है। इस सारे बुक को आपको नोट डाउन कर लेना है। क्यों? क्योंकि जैन ग्रंथ से क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हैं, है ना। जैसे भगवती सूत्र है, इसमें सोलह महाजनपदों के बारे में हमें जिक्र मिलता है। ओके, भद्रबाहु ने कल्प सूत्र को संस्कृत में लिखा, जिसमें तीर्थंकरों का जीवन चरित है, भद्रबाहु जी ने लिखा है। भगवती सूत्र महावीर के जीवन पर प्रकाश डालता है और इसमें सोलह महाजनपदों का वर्णन है। आपको क्या पूछेगा bpsc कि निम्न से कौन सी किताब है जो महावीर स्वामी के जीवन पर प्रकाश डालता है, उसमें सोलह महाजनपदों का भी जिक्र है, तो उसमें आप क्या लिख सकते हैं, भगवती सूत्र है। या पूछेगा कि सोलह महाजनपदों का जिक्र किन किन में है, तो उसमें दे देगा भगवती सूत्र दे देगा, या और भी किताबों के नाम दे सकता है। जैन धर्म के तीर्थंकर एवं उनके प्रतीक, इससे यूपीपीसीएस ने पिछले साल क्वेश्चन पूछा था। ऋषभ देव जी का ऋषभ है तो ऋषभ प्रतीक है उनका, अजीतनाथ जी का गज है, संभवनाथ का अश्व है, अभिनंदन नाथ का कपि है, सुमितनाथ का क्रौच है, पदम प्रभु का पदम है, सुपार्श्वनाथ जी का स्वास्तिक है प्रतीक। हर गुरु का एक प्रतीक बनाया हुआ है। जैन मंदिर में कहीं पर जाएंगे तो वहाँ पर वृषभ अगर आपको दिखे तो यानी कि वो किसका प्रतीक है, तो वो ऋषभ देव जी का प्रतीक है। इसी तरह से विमलनाथ जी का वारा है, अनंतनाथ जी का स्नेह है, धर्मान धर्मनाथ जी का वज्र है, और सबके दिए हुए हैं। इतने क्या हमें याद रखने नहीं, लेकिन कुछ कुछ के मेन मेन का आपको याद रखना है। जैसे ऋषभ देव जी का याद रखना, महावीर स्वामी जी का याद रखना, पार्श्वनाथ जी का, अरिष्ट नेमी जी का, इन सब का जिक्र ऋग्वेद में भी मिलता है, अरिष्ट नेमी और ऋषभ देव जी का। महावीर स्वामी जी का सिंह है, पार्श्वनाथ जी का सर्प फन है, पार्श्व और सर्प। अरिष्ट नेमी जी का शंख है, नेमीनाथ जी का क्या है, नीलोत्पल। ओके, इसी तरह से चौबीस के चौबीस तीर्थंकरों के अलग अलग प्रतीक चिन्ह हैं। अगला है कि जैन धर्म के सिद्धांत क्या हैं, ये अभी हमने देखा, दार्शनिक सिद्धांत हैं ये। अनीश्वरवाद यानी कि ईश्वर को मत मानो, कर्मवाद, आत्मवाद, निर्वाण की प्राप्ति, फिर पुनर्जन्म होगा आपका। पंच महाव्रत हैं, ऊपर देखा था हमने, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य। अनुव्रत है, नारी स्वतंत्रता है, आचार नंगता है और पाप है, ये सब सामाजिक सिद्धांत हैं। जैन धर्म अठारह पापों की कल्पना की गई। जैन संगतियों पर अब हम पहुंच गए हैं।
जैन संगतियाँ यहाँ पर देखते हैं क्या दिया हुआ है कि प्रथम कुछ स्रोतों में 322 ईसा पूर्व लिखा हुआ है, बाकी में 300 ईसा पूर्व के आसपास लिखा हुआ है। कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्र Bihar में हुआ था। स्थूलभद्र जी के इसके अध्यक्ष थे। यहाँ पर क्या हुआ? बारह अंगों के संकलन और जैन धर्म का दो संप्रदाय में विभाजन हो गया, श्वेतांबर और दिगंबर में, 322 ईसा पूर्व के आसपास में। ओके, पहला हुआ है, दो ही इसके हुए हैं। द्वितीय है वल्लभी में हुआ है, गुजरात, जो वल्लभी गुजरात में है, और देवार्धि क्षमा श्रवण इसके अध्यक्ष थे और इसमें ग्रंथों का अंतिम संकलन कर इसे लिपिबद्ध किया गया है द्वितीय जैन संगति में। ओके, यहाँ पर दिया हुआ है कि महावीर स्वामी के समय जैन धर्म का सर्वाधिक प्रचार हुआ। महावीर के समकालीन शासक बिंबसार, चंड प्रद्योत, आजात शत्रु, उदायन, दधिवाहन और चेटक थे। ये सभी जैन धर्म के अनुयायी थे। मौर्य वंश का शासक चंद्रगुप्त मौर्य भी जैन धर्म का अनुयायी था। संप्रति ने जैन आचार्य सुहिता शिक्षा ली। चंद्रगुप्त मौर्य के समय पाटलिपुत्र में प्रथम जैन संगति का आयोजन हुआ था। प्रथम जैन संगति जब तीन सौ बीस ईस्वी बाईस ईस्वी के आसपास हुआ तो उसमें शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। और चंद्रगुप्त मौर्य आपको पता है दक्षिण भारत चला गया था, जहाँ पर उसने प्राण त्याग दिए थे अपने सतलेखना विधि द्वारा। कलिंग नरेश खारवेल भी जैन धर्म का अनुयायी था। खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख मिलता है हमें। और अगला है कि पूर्व मध्यकाल में राष्ट्रकूट, गंग, गुजरात के चालुक्य और चंदेल शासकों ने भी जैन धर्म को प्रश्रय दिया था। और खारवेल जो था उसने उदयगिरि की पहाड़ी में जैन भिक्षुओं के लिए गुफा का भी निर्माण करवाया था। अगला है कि पूर्व मध्यकाल में जब हम आते हैं, मध्यकाल से पूर्व वाला जो पीरियड जिसमें त्रिपक्षीय संघर्ष वगैरह सब होता है, तो उसमें राष्ट्रकूट, गंग और गुजरात के चालुक्य शासक भी जैन धर्म के थे। राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष जैन धर्म का अनुयायी था। इसने रत्न मालिका नामक ग्रंथ की रचना की है। तो आपको अगली बार पूछ सकता है कि रत्न मालिका किस धर्म से संबंधित है और किस शासक के द्वारा लिखी गई है। ओके, इसी तरह से है कि गंग वंश के राजा राजमल चतुर्थ के मंत्री एवं सेनापति चामुंड राय ने नौ सौ चौहत्तर ईस्वी में एक बाहुबली जिन की मूर्ति गोमतेश्वर का निर्माण करवाया था। ये कर्नाटक में है। यहाँ पर एक महामस्ताभिषेक भी होता है, है ना। ये बारह वर्षों में एक बार होता है। दो हज़ार अठारह में ये चीज़ हुआ था महामस्ताभिषेक। ओके, तो इसको याद रखना आप लोग। ये कहाँ पर है? कर्नाटक में है। भगवान बाहुबली की मूर्ति है ये। ओके, महावीर की शिक्षाओं को साहित्य में संकलित करने के लिए दो जैन सभाओं का आयोजन किया गया, ये हमने पढ़ लिया। प्रसिद्ध जैन मंदिर दिया हुआ है यहाँ पर। कहाँ कहाँ है? गुप्त काल में जैन कला की मथुरा शैली उन्नत अवस्था में थी। गुप्त काल में ऋषभनाथ मंदिर, जल मंदिर, दिलवारा का जैन मंदिर, पारसनाथ का जैन मंदिर, मोगती का जैन मंदिर, और कुमार ग्राम प्राचीन मंदिर, दिगंबर जैन मंदिर, पार्श्वनाथ का मंदिर, रंग रणकपुर जैन मंदिर, शोभनाथ मंदिर, ये सब अलग अलग मंदिर हैं। मतभेद तथा विभाजन उनमें हो गए थे, आपको पता ही है। एक जो थे जब अकाल पड़ा, कहाँ पर? मगध साम्राज्य में, मौर्य साम्राज्य में, तो कुछ लोग कहाँ चले गए? वन में चले गए, दक्षिण भारत की तरफ। जो लोग, कुछ लोग शहर में ही रह गए। जो शहर में रहे उन्होंने वस्त्र धारण कर लिया, वे श्वेतांबर कहलाए, और जो वन में चले गए वो क्या कहलाए? दिगंबर कहलाए। ओके, तो मेन यही है, इसकी कहानी जरूर याद रखना। श्वेतांबर और दिगंबर में अंतर। श्वेतांबर तेरापंथी, दिगंबर समैयापंथी कहलाते हैं। मोक्ष प्राप्ति के लिए वस्त्र त्यागना आवश्यक नहीं है, श्वेतांबर लोग ऐसा मानते हैं क्योंकि ये वस्त्र पहनते हैं, दिगंबर मानते हैं कि नहीं वस्त्र त्याग दो। श्वेतांबर में क्या है? स्त्रियां निर्माण के अधिकारी हैं, क्यों? क्योंकि वो वस्त्र पहन सकती। जबकि इसमें क्या है? स्त्रियों का निर्माण संभव नहीं है, वस्त्रहीन स्त्रियों का रहना बड़ा मुश्किल होता है, इसलिए इन्होंने क्या बोला कि ये मुश्किल है। ओके, केवल प्राप्ति के बाद भी लोगों को भोजन की आवश्यकता होती है। इन्होंने क्या बोला कि केवल प्राप्ति के बाद भोजन की आवश्यकता नहीं होती है। अगर अतिवाद देखोगे जैन धर्म में तो किसमें अतिवाद है? दिगंबर धर्म में, दिगंबर जो संप्रदाय है उसमें अतिवाद की बात की गई है। नोट क्या हुआ है, इन इस संप्रदाय के अनुयायी उदार वृत्ति वाले थे तथा धार्मिक नियम परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन के पक्षधर थे, जबकि दिगंबर जो थे ये कट्टरवादी जैन पंथ, जैन कट्टरपंथी जैनियों का संप्रदाय है। स्थानकवासी भारत के श्वेतांबर जैनों का एक आधुनिक उपसंप्रदाय है। ये UPSC 2018 क्वेश्चन है। स्थानकवासी मूल समूह से इस अर्थ में भिन्न है कि वे मूर्ति पूजा और मंदिर के आचार को अस्वीकार करते हैं। श्वेतांबर मुख्यतः मंदिर वगैरह को स्वीकार करते हैं, लेकिन स्थानकवासी नहीं करते हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं, आगे क्या दिया हुआ है, जैन धर्म के समाज पर क्या प्रभाव पड़ा। अहिंसा वगैरह सब जैन धर्म के द्वारा ही वर्ण व्यवस्था की जटिलता और कर्मकांड की बुराइयों को रोकने के लिए सकारात्मक प्रयास किया। और ब्राह्मणीय भाषा संस्कृत के आधार स्थान पर इन्होंने जन सामान्य की जो भाषा थी प्राकृत में इन्होंने उपदेश दिया और अर्धमगधी में इन्होंने उपदेश दिया। संस्कृत सबके समझ में नहीं आती थी, ना तो सब लोग बोल सकते थे। जैन धर्म अहिंसा का अत्यधिक बल देने के कारण अनुयायी कृषि और युद्ध में संलग्न न होकर व्यापार वाणिज्य को महत्व देते थे, जिससे व्यापार वाणिज्य की उन्नति हुई थी। जनता को जैन धर्म के सीधे और सरल उपदेशों ने आकर्षित किया तथा उत्तर वैदिक कर्मकालीन जटिलता विचारधारा के सम्मुख जैन धर्म के जीवन यापन का सादा सादा मार्ग प्रस्तुत किया। जो आपसे पूछेगा कि जैन धर्म का समाज पर प्रभाव, तो आपको ये पॉइंट्स लिखने होंगे, वहाँ पर अपनी भाषा में लिखने होंगे, है ना। उसके बाद से जैन धर्म के विभाजन क्यों हुए ये भी आपको लिखना पड़ेगा। जैन धर्म के पतन के कारण जो कई बार ये भी पूछता है कि जैन धर्म का पतन क्यों हो गया, तो इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा कठोर धर्म था, सब लोग पालन नहीं कर सकते थे। आत्मपीड़ा, खुद को बहुत ज़्यादा कष्ट देने पर बल था, तपस्या व बल, जाति व्यवस्था के दर्शन को बनाए रखा गया। जैन धर्म ने कभी भी खुल के जाति प्रथा की आलोचना नहीं की, जबकि बौद्ध धर्म ने खुल के आलोचना की है जाति प्रथा की।
अहिंसा पर अत्यधिक बल था, इसलिए कृषि इन्होंने मना कर दिया, तो कृषि ऐसा संभव था। राजा लोग बोलते थे युद्ध ना करो, सारे राजा युद्ध करते थे, फिर भी जैन धर्म का पालन करते थे। इससे क्या हुआ, जैन धर्म कमजोर हुआ। जैन दर्शन में अत्यधिक विलिष्ट, विलिष्टता होने के कारण इसके स्यादवाद, अनेकांतवाद, ये स्वादी ज्ञान को समझना सामान्य जनता के बस की बात नहीं थी। अभी है नहीं है, है हो नहीं सकता, ये सब सामान्य लोग समझ ही नहीं सकते। प्रारंभ में जैन धर्म एक सशक्त आंदोलन था, किंतु बाद में जैन मतावलंबियों में आंतरिक भेदभाव हो गए, मतभेद उत्पन्न हो गए। परिणामस्वरूप जैन संप्रदाय दो भागों में खुद ही बट गया। चूँकि प्रारंभ में जैन साहित्य का लेखन प्राकृत भाषा में हुआ था, जो सामान्य लोगों की भाषा थी, अर्धमगधी में हुआ था, लेकिन बाद में जैन साहित्य संस्कृत में लिखा जाने लगा। इससे क्या हुआ, ये सामान्य लोगों से दूर हो गई। जैन धर्म से इस बार यूपी PCS 2022 का जो 12 तारीख को एग्जाम, इसमें क्या पूछा कि कौन सा धर्म शहरी भाग का प्रमुख धर्म था, तो जैन धर्म जो था ये कभी भी ग्रामीण स्तर पर नहीं पहुँच सका या विश्व में भी नहीं फैल सका। बौद्ध धर्म का विस्तार और ब्राह्मण धर्म का फिर से पुनरुत्थान हो गया। ब्राह्मण धर्म में सुधारवाद हुआ, फिर से सुधार हुए और फिर से बौद्ध धर्म का विस्तार हो गया, तो जैन धर्म अपने आप कमजोर होने गया। यही सब मूल मूल पॉइंट हैं जो जैन धर्म के लिए हैं। अब चलते हैं बौद्ध धर्म पर। तो जैन धर्म हमने कंप्लीट कर लिया है। बौद्ध धर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है bpsc के लिए और काफ़ी बड़ा है ये लेक्चर, है ना। ये दिखा देता हूँ मैं कितना सारा है बौद्ध धर्म में। दशशील वगैरह सारे जो संगतियाँ हुई हैं, बौद्ध संगतियाँ, वो सब हम याद करेंगे। तो इसलिए इसको ना नेक्स्ट लेक्चर में मैं कंप्लीट करता हूँ। अभी इसमें जैन धर्म ही रहने देते हैं, लेक्चर बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, है ना, फिर देख नहीं पाएंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये बौद्ध धर्म, इसलिए इसको फ्रेश में अगले लेक्चर में कंप्लीट करते हैं। ओके, चलिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, अगला लेक्चर जरूर देखना जैन धर्म का, क्योंकि इन दोनों को क्लियर हो जाएगा तो आपके ancient history में इससे हर साल क्वेश्चन आते हैं, प्री मेंस इंटरव्यू सब जगह पूछता है। Okay, thank you so much.